हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने legal चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और जैसे कि मैं आपको हमेशा से बताता रहा हूं कि आपको legal जानकारी के साथ साथ प्रैक्टिकल जानकारी होनी भी बहुत ज़रूरी है। यानी अगर आप प्रैक्टिकली नहीं समझते, केवल किताबी ज्ञान के बेस पे आगे बढ़ते हो तो आपको नुकसान हो जाता है। अब इसके लिए आपको ये भी पता होना चाहिए हमारे माइनस पॉइंट क्या है और हमें क्या-क्या चीज़ें नहीं करनी चाहिए। अपने legal राइट्स भी पता होने चाहिए, अपने नेगेटिव पॉइंट्स भी पता होने चाहिए, ताकि आप अपना बचाव सही तरीके से कर सकें। आज के इस वीडियो में इसी चीज़ पर मैं फोकस करने वाला हूं कि किस प्रकार से आज के समय पे जब फॉल्स केसेज का दौर चल रहा है, बहुत बड़े लेवल पे जाके फॉल्स केसेज किए जा रहे हैं husband और husband की फैमिली पर, तो ऐसे में husband को अपनी तरफ से कैसे चलना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, उसी पर बेस्ड ये वीडियो है। और ऐसे वीडियोज सबसे ज़्यादा मैं कहूँगा आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। legal रेमेडी भी बाद में आती है, पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आपको कब तक चुप बैठना है और किस हद के बाद एक्शन लेना है। कोई गलती नहीं करोगे आप बहुत ही स्मूथली इससे बाहर आ जाओगे, और गलतियां करते चले जाओगे तो इतना हैरेसमेंट होगा जितना आपने सोचा ना होगा। तो दोस्तों वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। अभी तक भी चैनल को Subscribe नहीं किया तो फटाफट Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें, ताकि आपको इस चैनल पर आने वाली ऐसी वीडियो की निरंतर जानकारी मिलती रहे। और इस वीडियो को शुरू करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। दोस्तों अभी मैंने हाल ही में एक नया चैनल स्टार्ट किया है, Smart Life with Sunny Sharma, और दोस्तों वहाँ पे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। मुझे याद आया जब मैंने Soch Par Prahaar स्टार्ट किया था और मेरे 4-5 सब्सक्राइबर्स थे, व्यू भी नहीं आते थे, तब लोगों ने इस चैनल को पसंद किया था और आज यहाँ तक पहुँचा दिया, और इसीलिए शायद ये इन्फॉर्मेटिव कंटेंट मैं आप तक पहुँचा पाता हूँ। अगर आप लोगों ने तो ट्रस्ट नहीं किया होता, विश्वास नहीं किया होता तो शायद ये नहीं होता। और वही सपोर्ट अब मुझे मेरे दूसरे चैनल पर चाहिए, जिस चैनल का मकसद सिर्फ ये है कि जितने लोग इस प्रकार से परेशान हैं उनको मानसिक शांति मिले, उनको एक आधार मिले और वो टूटने से बचें। तो दोस्तों इस चैनल को जल्दी से Subscribe कर दें। मैं निरंतर कोशिश कर रहा हूं उस चैनल पर भी कंटेंट लाने की, और आप देखेंगे कुछ ही समय के बाद उस पर भी बहुत बेहतरीन कंटेंट आपको मिलने वाला है। दोस्तों इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं नए channel Smart Life with Sunny Sharma का लिंक दे दूंगा, आप वहां पर जाकर चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर दें। इससे हमें सपोर्ट मिलेगा। अदरवाइज होता है कि निराशा इतनी हो जाती है कि नए चैनल पर काम करने का मन ही नहीं करता, क्योंकि आपका बहुत ज़्यादा प्रयास और समय मांगता है। वो तभी हो सकता है जब आपकी तरफ से हमको रिस्पॉन्स दिखता है। तो आप सबसे मुझे पूरी उम्मीद है कि आज शाम तक आप सब्सक्राइबर की संख्या काफ़ी बढ़ा देंगे। दोस्तों चलिए इस वीडियो में मैं आगे आता हूँ। दोस्तों बहुत सारे मामलों में ऐसा होता है कि कोई हमसे पूछता है कि सर मेरे साथ ये परिस्थितियाँ हैं और आप ये बताएं इसमें मुझे आगे क्या करना होगा। और हम जब सारी परिस्थितियों को देखते हैं तो हमें लगता है कि माइल्ड सिचुएशन है सारी, इतनी ज़्यादा वर्स्ट नहीं है, और हम उसको कहते हैं कि भाई अभी आप शांत बैठो, कुछ नहीं करना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और आप शांत बैठोगे तो उससे आपको ये ये फ़ायदे मिलेंगे, सब समझा देते हैं। But after some time, after six months और सेवन मंथ्स वो फिर कंसल्ट करता है, बोलता है सर मैं बड़ा परेशान हूँ, मुझे बहुत अर्जेंट बात करनी है। क्या हो गया? अरे नहीं बहुत अर्जेंट बात करनी है। जब बात करो तो पता चलता है पुलिस से फ़ोन आया था जी आपकी एफ आई आर दर्ज हो चुकी है, या फिर कोई डीवी का नोटिस घर पे आ गया, या फिर कोई मेंटेनेंस का नोटिस घर पे आ गया, इतने करोड़ मांग रही है, ये है वो है।
तो क्या हुआ कि सर वो आपसे मैंने छः महीने पहले बात करी थी, हाँ क्या हुआ था उस बातचीत में? बोला ऐसा ऐसा मेरा मैटर था, तो आपने कहा था कि कुछ नहीं करना, ठीक है, तो क्या हुआ फिर? लेकिन सर फिर भी मैंने जो है जाकर के divorce डाल दिया। तो क्यों डाला जब मना किया था? सर मैं बड़ा परेशानी में था। तो अब मेरा एक ही क्वेश्चन है ऐसे सभी लोगों से, तो ऐसा करके आपने अपनी परेशानी बढ़ाई कि घटाई? बढ़ाई। तो अगर आप परेशानी में हैं, इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप गलत स्टेप ले लेंगे, और अगर आप गलत स्टेप ले लेंगे तो उसका कॉन्सिक्वेंस आपको ही भुगतना पड़ेगा, मुझे या किसी और को नहीं। तो बात सारी ये है कि मैं या कोई भी व्यक्ति आपको केवल समझा सकते हैं, लेकिन आप क्या एक्शन उसके बेस पे लेते हैं ये पूरी तरह से आपके ऊपर है, आप उस चीज़ को मानते हैं या नहीं मानते हैं। और ये सिर्फ एक उदाहरण है। कई मामलों में होता है कि हम कहते हैं कि भाई इसमें एंटिसिपेटरी बेल नहीं लेनी है, कई मामलों में हम कहते हैं इसमें ये करना है और सामने वाला बंदा नहीं करता, या जिसमें एंटिसिपेटरी बेल के लिए मना किया उसमें एंटिसिपेटरी बेल ले लेता है, या फिर ऐसा कि हम divorce के लिए मना कर रहे हैं divorce डाल देता है। कुल मिला के कहने का मतलब उसको जो गाइड किया जाता है वो उन गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करता, और फिर क्या होता है, फिर वो कोर्ट कचहरी का परमानेंट विजिटर बन जाता है। और फिर उसके बाद मैंने देखा कि कई सारे लोग मुझे सॉरी बोलते हैं। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जहाँ पर हम एक दूसरे को रिस्पेक्ट देने के लिए सॉरी बोल देते हैं कि ठीक है सब सही हो जाएगा, और सामने वाला अपने मन से भी निकाल देता है, बट हमारे मन में तो कुछ है ही नहीं, हम तो न्यूट्रल हैं आपके लिए। आप मानोगे तो अपने लिए मानोगे, नहीं मानोगे तो अपने लिए। तो कुल मिला के बात यह है कि अगर आप आगे जाके कहीं किसी चीज़ में बुरी तरह से फंस चुके हैं, उसके बाद आप अगर मुझे सॉरी बोलते हैं या किसी और को सॉरी बोलते हैं तो क्या उससे आपका दर्द कुछ कम हो जाएगा, या क्या उससे जिस सिचुएशन में आप फंसे हैं निकल जाएंगे? तो डियर, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनकी भरपाई सॉरी या इस प्रकार की चीज़ों से नहीं की जा सकती। अब कुल मिला के आपको सोचना होता है कि आपको कैसे आगे बढ़ना है। मोटिव यह है आपकी परेशानी खत्म होनी चाहिए। पहली बार के बाद कई बार इधर उधर इधर उधर जाके सब मैं क्या करूं, मैं क्या करूं, मैं क्या करूं। हमारा उद्देश्य ये बिल्कुल भी नहीं है। हमारा उद्देश्य ये है कि अगर आपके ऊपर फॉल्स केस हुआ तो जितना जल्दी हुआ आप उससे बाहर निकले। हम तो ये चाहते हैं कि भाई एक बार आप हमसे बात करें, दोबारा बात करने की जरूरत ही ना पड़े, आप उस चीज़ से एकदम से बाहर आ जाए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बहुत कम लोग होते हैं जो कि बातों को मानते हैं और उसी तरह से फॉलोअप करते हैं जिस तरह से उनको समझाया जाता है। अदरवाइज हमने ये देखा है कि लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज है आज के समय पे, माइंड स्टेबल नहीं है क्या, या घबराहट में या पैनिक होके या क्यों। जबकि बहुत सारे वीडियोज मैं समय समय पर ऐसा बनाता रहता हूँ जिसमें मैं केवल इस बात पर फोकस करता हूँ कि आपको पैनिक नहीं होना, परेशान नहीं होना, आराम से शांति से पेशेंस से काम करना है ताकि आप आराम से बाहर आ सके। पर हो सब उल्टा रहा है और बहुत दुख भी होता है जान करके कि इतना समझाने के बाद भी इतनी चीज़ें गलत हो रही हैं। और इनमें से कई सारे लोग वो भी रहते हैं जो कहते हैं साहब मैं आपके वीडियो निरंतर देखता हूँ, मुझे सब कुछ पता था लेकिन फिर भी मैंने ऐसा स्टेप ले लिया, सर क्या करूँ, किस्मत ही ख़राब है। किस्मत ख़राब नहीं है एक्चुअली, ये तो आपका खुद का डिसीजन था ना, आपको क्या करना है। तो आप किस्मत को दोष कैसे दे सकते हैं? आपको क्या रिजल्ट मिलते हैं वो पूरी तरह से आपके एक्शंस पे डिपेंड करता है। अब आपने एक्शंस क्या लिए वो डिसीजन तो आपका ही है। चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ जो मैं समझाना चाह रहा हूँ आप काफ़ी हद तक समझ गए होंगे।
और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो गलती कर भी चुके होंगे बट आगे सावधान रहेंगे, और बहुत सारे ऐसे होंगे जो कि अभी से बिल्कुल सावधान हो जाएंगे और गलती नहीं करेंगे। यहाँ सबसे बड़ी चीज़ यही है, गलती ना करना, बाकी सब बात की बात है। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.